हेलो गाइस इस वीडियो में हम लोग पाच ऐसे बैतरीन वेबसाइट देखने वाले जो हम लोग को फ्री में प्लेगरिजम चेक करने की सर्वाइसिस प्रवाइड करती है प्लेगरिजम बहुत ही इम्पॉर्टन फयक्टर है in SEO अगर आपका कंटेंड प्लेगरैस्ट है तो वो गुगल में कभी रैंक ही नहीं कर सकता उपर से आपको पाबनेंट भी हो सकती है तो फ्लेगरिजम हम लोग किसे केते bize अगर आप किसी का कंटेंट को चुराते हो और उस प्रकर का fraud ही है तो इसमें कौन-कौन से चीज़ा आती है अगर आप लोग किसी के words ये फिर ideas को चुराते हो और फिर किसी का content चुराते हो और उसे credit भी अगर आप लोग नहीं देते ये फिर आप लोग किसी के images, videos, music ये सब चुराते हो तो ये सब algorithm के अंडर आता है तो इस वी वेबसेट बताऊंगा और इसमें दो ऐसे वेबसेट है जो जिसमें वर्ड लिमिट नहीं है तो इस वीडियो को पूरा जरू देखना और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरू करना तो अभी आप लोग फिफ्ट वेबसेट कौन से वो देखते हैं तो फिफ्ट मैंने डुपली चेकर को रखा है इसमें वर्ड लिमिट थाउजन वर्ड का है इसमें आप लोग फाइल अपलोड कर सकते हो कौन से फॉर्मेट में वेब पेज उरल से भी आप लोग प्लेगरिज नहीं दिया गए लेकिन इसका जो रिजल्ट आते हैं प्लेगरिजम चेक करने के बाद वो एकुरिसी बहुत अच्छी रहती है इसमें आप लोग फो रिजल्ट जो है ना वो परसंटेज में आते हैं इसमें आपको कंटेंड यूनिक करने के लिए एक आप्शन मिलता है प् लेकिन इसमें मेरे को पसंद आये वो है इसमें आप लोग एक स्पेसिफिक यूरल को एक्स्ट्यूट कर सकते हो बाकि इसमें भी सेम ही है आप लोग डॉक्यमेंट अपलोड कर सकते हो कौनसे भी फॉर्मेट में प्लैगरिजम चेक करने के लिए वेपेज उर्यल से आप लोग चेक कर सकते हो इसमें भी यह लोग बिलियंस ओफ वेपेज से आपका कंटेंड को मैच कर दे और फाइंड कर दे कौन सा मैचिंग हो रहा है और इसमें जब रिजर्ट्स आते हैं तो वो परसंटिज में आते है जो प्लैगरिस्ट कंटेंड है वो हाइलेट होता है उसका जो मैच हुआ है वो दिखाते हैं हाइलेट करते हैं और सोर्स भी बताते हैं कि कौन से वेबसाइड या फिर पोस्ट से वो आपका कंटेंड मैच हो रहा है तो यह भी एक अच्छी बात है इसमें थर्ड प्लेस्ट भी जो मैंने रखा है वो है सर्च इंजिन quotes.net इसमें 1500 words पर सर्च का लिमिट है इसलिए मैंने उन दोनों से उपर रखा है और इसमें आप लोग file भी upload कर सकते हो इसमें format भी multiple format support करता है इसमें exclude URLs का भी option है और 5 URL आप लोग exclude कर सकते हो उसमें से एक ही URL कर सकते हो इन 4 आप लोग URL से भी plagiarize चेक कर सकते हो और result जो आते हैं इसमें after plagiarism scanning वो percentage में तो आते है तो जो भी plagiarize content है वो highlight होता है उसका source जो match हुआ है वो आपको बता दे कौन से website और फिर पोस्ट से match हुआ है उसका link भी मिलता है आपको आप लोग इसक को rewrite भी कर सकते हो तो यह third option जो है वो best है उन दोनों से इसका भी accuracy बहुत अच्छा रहता है और उन दोनों से अच्छी बात है कि यह 1500 word तक सर्च कर सकता है नंबर दो पे मैंने रखा है study clerk.com यह जो website है इसमें आप लोग unlimited words scan कर सकते हो इसमें आप लोग multiple format में document भी upload कर सकते हो यहां पे text डाल के check कर सकते हो title दे के check कर सकते हो जब यह जब आप लोग scan करोगे तब थोड़ी देर के बाद यह आपको result दिखाए देगा वो percentage में होगा जो सोर मैच हुआ है उसका highlight होगा plagiarism content और उसका source भी बताए गए नंबर वन पे आता है check plagiarism.com इसमें आप लोग 10,000 to 15,000 तक words को आप scan कर सकते हो plagiarism के लिए इसमें आपको exclude URL का option दिया गया है जो second में नहीं दिया गया इसलिए मैंने इसको first number पे रखाए इसमें आप लोग multiple file भी upload कर सकते हो plagiarism चेक करने के लिए और जब आप लोग इसे चेक करोगे तो इसका result जो आएगा वो percentage में आएगा जो match होता है उसको highlight करेगा plagiarism content को और source भी बदा जाए कौन से source से ये match हुआ है तो number one पे इसलिए मैंने रखा है क्योंकि इसका word limit 10 to 15,000 है तो कोई भी blogger इसको use कर सकता है क्योंकि इतना बड़ा post तो कोई नहीं लिखता words का तो अभी मैं आपको बदव अगर आप लोग 15 सू वर्ड या फिर उसके नीचे लिखते हो तो मैं आपको suggest करूंगा कि आप लोग एक थर्ड वाला use करो search engine reports.net का क्योंकि इसका results accuracy बहुत अच्छा है अगर आप लोग उससे ज़्यादा लिखते हो तो आप लोग ये दोनों में से कोई भी choose कर सकते हो पहले दोनों में से पहला आप लोग चूज priority दे सकते हैं क्योंकि first में आपको exclude URL का option दिया गया है वो अच्छा है और इसका तो ये थे 5 ऐसे बेस्ट वेबसाइट जो प्लेगरिजम फ्री में आम लोग को चेक करके दिते हैं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर करन शेर जरूर करो और चानल को सब्सक्राइब करना मत बुलो अगर आपको दुसरे कोई topic पर वीडियो चाहिए तो आप लोग comment section में उसे लिग सकते हो मैं अगले किसी वीडियो में वो content cover करने के कोश्चित जरूर करूंगा धन्यवाद झाल